हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel. दोस्तों आज हम बात करेंगे शटरिंग के बारे में कि अगर हम एक स्क्वायर मीटर शटरिंग करते हैं तो उसमें labor का कोएफिशिएंट क्या होगा। पिछली वीडियो मैंने आपको बताया था RCC M twenty five one M cube के अंदर में कितनी labor लगती है, उसका कोएफिशिएंट क्या होता है। तो अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी हो तो मैं एंड स्क्रीन पे लगा दूंगा, उस वीडियो को आप देख लेना, तो उससे आपको पता चल जाएगा कि वन एम क्यूब कंक्रीट को रेडी करने में, कास्ट करने में, लेइंग करने में कितनी मैन पावर लगती है, उसका क्या कॉस्ट आता है, उसका कोएफिशिएंट क्या है। तो आज हम बात करेंगे शटरिंग के बारे में। तो दोस्तों अगर मेरी वीडियो अगर लाइक नहीं किया आपने तो लाइक कर लो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले क्या है कि ये हमारा फॉर्म वर्क है 16.14 स्क्वायर मीटर। ये एक प्रैक्टिकल प्रैक्टिस से ये क्वांटिटी निकली है ये, और उसमें कारपेंटर 2.25 नंबर लगेंगे, फोरमैन 2 नंबर और हेल्पर 2.25, यानी सब मिलाकर 6.50 इतना नंबर labor मैन पावर्स लगेगा, तब जाकर 16.14 स्क्वायर मीटर शटरिंग होगा एक दिन के अंदर में, 8 घंटे के अंदर में। ठीक है, अगर हम बात करें क्या 1 स्क्वायर मीटर पर आवर्स, ये तो 16.14 स्क्वायर मीटर शटरिंग है 8 घंटे के अंदर में, लेकिन अगर हम एक स्क्वायर मीटर का कोएफिशिएंट निकालें तो कैसे निकालेंगे? जो भी हमारी क्वांटिटी है, देखो 16.14, इसको हम अगर हमने इससे डिवाइड कर दिया, 16.14 से डिवाइड कर दिया इस कोएफिशिएंट को, तो हमारा 1 स्क्वायर मीटर में क्या कोएफिशिएंट निकल के आएगा labor का, वो निकल जाएगा। तो देखो हमने सीधे सीधे डिवाइड कर दिया है 16.4 से, तो एक स्क्वायर मीटर अगर हम शटरिंग करेंगे 8 घंटे के अंदर में, तो उसमें कारपेंटर 0.14 कोएफिशिएंट लगेगा कारपेंटर का, फोरमैन का 0.12 लगेगा और हेल्पर का 0.14 कोएफिशिएंट लगेगा एक स्क्वायर मीटर शटरिंग करने के लिए। ठीक है, तो देखो हमें प्रोजेक्ट की टोटल शटरिंग दे रखी है 14,188 स्क्वायर मीटर। ये कैसे निकल के आई, चलिए मेन शीट पे चलते हैं हम। तो देखो ये हमारा प्रोजेक्ट की टोटल क्वांटिटी है, शटरिंग की क्वांटिटी जिसमें दे रखी है 14,188 स्क्वायर मीटर। यही क्वांटिटी हमने उसमें डाली है जो हमारा मेजरमेंट शीट है। तो ये समझ में आ गया आपको 14,188 ये स्क्वायर मीटर टोटल शटरिंग है प्रोजेक्ट की, जो हमें इसकी costing निकालनी है और टोटल मैन पावर निकालनी है, कैसे निकलेगी इसकी। तो हम क्या करेंगे, टोटल नंबर मैन पावर निकालना। अगर इतना शटरिंग दे रखा है हमारा और हमारा कोएफिशिएंट ये दे रखा है, तो टोटल मैन पावर निकालने के लिए सीधे सीधे क्वांटिटी को हम डिवाइड कर देंगे को, इसके कोएफिशिएंट से, तो नंबर ऑफ कारपेंटर निकल के आ जाएगा हमारा 1947, यानी 1947 ये हमारा कारपेंटर आ गया। टोटल मैन पावर जो लगेगी कारपेंटर की इतनी लगेगी 1947, और फोरमैन कितने लगेंगे 1730, और हेल्पर 1947। ये हमारी टोटल मैन पावर आ गई जो इतना, यानी 14,188, 14,188 स्क्वायर मीटर शटरिंग करने के लिए इतना labor लगेगा हमारा मैन पावर। क्लियर? यहां तक अगर आपको क्लियर है तो मैं आगे बढ़ता हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमने टाइमलाइन पकड़ लिया, 60 डेज के अंदर में हमें ये शटरिंग करनी है। तो 60 डेज के करने के लिए हम क्या करेंगे, और 60 डेज में अगर ये शटरिंग अगर हमारी करनी है, हमें करनी है, तो पर डे कितना मैन पावर लगेगा, तो सीधे सीधे हम इतना नंबर यानी total number of man power को डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ डेज से। तो देखो हमने ये डिवाइड किया है उन्नीस सौ सैंतालीस को हमने सिक्स से डिवाइड किया है, तो क्या निकल गया हमारा बत्तीस नंबर कारपेंटर निकल गया है हमारा, ट्वेंटी नाइन नंबर हमारा फोरमैन निकल गया है और थर्टी टू नंबर हमारा हेल्पर निकल गया है। यानी पर डे हमारा इतना मैन पावर लगेगा नाइन्टी फोर, ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ नाइन्टी फोर, इतना हमारा नाइन्टी फोर ये मैन पावर लगेगा। और अलग अलग ये बत्तीस उनतीस ये और बत्तीस, इतना हमारा ये मैन पावर है अलग अलग कैटेगरी का। यहाँ तक अगर समझ में आ गया तो मैं आगे बढ़ता हूँ, आगे बढ़ूं, ठीक है मैं आगे बढ़ता हूँ। तो देखो रेट हमारा कारपेंटर का चल रहा है आजकल छह सौ रुपये और फोरमैन का चल रहा है हमारा बारह सौ रुपये और हेल्पर का रेट हमने वही पकड़ा है जो हमने पिछली वीडियो में लिया रेट। क्लियर है? सेम रेट में मिलेंगे आपको, जो अलग कैटेगरी का मैन पावर है उसका अलग होता है, कारपेंटर का हमेशा ज्यादा होता है इसलिए छह सौ रुपये पकड़ा मैंने। टोटल अमाउंट निकालना है तो इतना हमारा रेट है ये और टोटल मैन पावर ये है, तो हमारा टोटल अमाउंट निकल के आ गया हमारा ग्यारह लाख सड़सठ हजार नौ सौ पंद्रह रुपये। ये कारपेंटर का निकल के आ गया। फोरमैन का हमारा बीस लाख आ गया, बीस लाख छिहत्तर हजार। हेल्पर का हमारा छह लाख इक्यासी हजार ये निकल के आ गया। तो हम इसको क्या करेंगे, टोटल इसको ऐड कर देंगे। तो टोटल ऐड करने के बाद में ये जो हमारा टोटल क्वांटिटी है हमारी, इसको हम इससे डिवाइड कर देंगे तो हमारा क्या निकल के आएगा, यानी हमने कॉस्ट को, ये हमारी टोटल अमाउंट कॉस्ट है ना, ये टोटल कॉस्ट है, हमने इसको क्या कर दिया, हमने क्वांटिटी से डिवाइड कर दिया हमने इसको सीधे सीधे। तो एक स्क्वायर मीटर का कॉस्ट निकल के आ गया कितना, एक स्क्वायर मीटर की कॉस्ट क्या निकल के आएगी, यानी एक स्क्वायर मीटर अगर हम शटरिंग करते हैं तो 276.68 ये labor का रेट निकल के आ गया, यानी इतनी दो सौ छिहत्तर रुपए की, दो सौ छिहत्तर रुपए सड़सठ पैसे की हमारी labor लगेगी अगर हम वन स्क्वायर मीटर शटरिंग करते हैं। तो शटरिंग, फिक्सिंग, रीशटरिंग करते हैं तो ये हमारी, और इसमें मेकिंग भी इंक्लूड है, तो इतना हमारा दो सौ छिहत्तर रुपए निकल के आएगा। क्लियर है? अगर आपको समझ में नहीं आया तो देखो मैं सीधे सीधे बताता हूँ। ये हमारा फैक्टर है, कोफिशिएंट हमारा, ठीक है, इसको हम डेसिमल में ले, और ये हमारा अमाउंट है, यानी ये अलग अलग कैटेगरी के लिए labor है हमारी, यानी कारपेंटर का जो कॉस्ट है वो फोरमैन का बारह सौ रुपये है पर डे का, आठ घंटे का, ठीक है, और हेल्पर का हमारा तीन सौ पचास रुपये। इसको हम मल्टीपल कर देंगे सीधा, तो अगर हमारा पॉइंट वन फोर कारपेंटर लग रहा है तो छह सौ रुपये रेट लगे हैं, तो हमारा एक स्क्वायर मीटर शटरिंग में उसके कितने पैसे लगेंगे, फिफ्टी टू रुपये का, और फोरमैन वन फोर्टी सिक्स का, और हेल्पर फोर्टी एट रुपये का। अब क्या करेंगे हम इसको प्लस कर सम कर देंगे इन सबका, तो two seventy six point six eight देखो सेम निकल के आया। इसको हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं हम, लेकिन हमने पूरा एग्जाम्पल से आपको बताया समझाया तो आपको ये क्लियर होगा कि अगर हमारे टोटल प्रोजेक्ट में क्वांटिटी है हमारे पास में तो कितनी टोटल इसमें हमारी मैन पावर लगेगी, टोटल मैन पावर की कॉस्ट क्या है। अगर हम टोटल मैन पावर कॉस्ट को डिवाइड कर देंगे टोटल क्वांटिटी से तो एक स्क्वायर मीटर की शटरिंग की कॉस्ट निकल के आएगी जो हमारी मैन पावर लगेगी। तो two seventy six point six eight ये हमारा निकल के आ गया। तो आप सीधे सीधे ये साइड पे आप सीधे सीधे एस्टिमेट कर सकते हो कि एक स्क्वायर मीटर की शटरिंग आप करोगे तो हमारी टू सेवेंटी सिक्स पॉइंट कॉस्ट आएगी labor की, ठीक है। तो दोस्तों ये अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। थैंक यू, जय हिंद।